Welcome to my channel. मेरे चैनल में आपका स्वागत है। हम बनाने जा रहे हैं आज dosa सांभर। dosa सांभर बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो मैं आपको साथ साथ बताती जाऊँगी। dosa बनाना बहुत ही इजी और सिंपल वे में आपको बताती हूँ। स्टफिंग बनाने के लिए हमें थोड़े से तेल में लाल मिर्च दो तोड़ के डाली हैं और इनको हल्का सा सोते किया है। साथ में कड़ी पत्ते, एक चम्मच या आधा चम्मच राई और इसको थोड़ा सा हमने तड़कने देना है। साथ में एक प्याज, एक हरी मिर्च कटी हुई और इसको थोड़ा देर ऐसे ही छोड़ना है सोते होने के लिए। इसमें हमने थोड़ी सी चना दाल डाली है और साथ में हींग डाली है आधा चम्मच के करीब। इसको थोड़ा सा भूनेंगे। भूनने के बाद इसमें एक कटा टमाटर जो हमने रफली चॉप किया हुआ है और इसको हिलाते हुए अब हमने इसके अंदर आधा किलो के करीब उबले हुए आलू मैश किए हुए डालने हैं और इसको अच्छी तरह से सारी सब्जियों के साथ, सबके साथ मिक्स करना है। अब इसमें हमने एक पिंच हल्दी डाली है और एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच नमक, एक चम्मच गरम मसाला और इसको अच्छी तरह से मिक्स किया है। ये देखिए हमारी स्टफिंग तैयार है लगभग। अब इसमें हम हरा धनिया डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और ये स्टफिंग डोसे के लिए रेडी है। डोसे के बैटर के लिए मैंने एमटीआर का मिक्स लिया है। इसको जिस तरह से कंडीशन के हिसाब से लिखी होती है उस हिसाब से मिक्स कर लिया है मैंने और हमारा डोसे का बैटर तैयार है। ये हम dosa बनाने जा रहे हैं। dosa बनाने के लिए मैंने दो चम्मच बैटर तवे पे डाला है। तवे को हल्का सा ग्रीस करके पानी से और ऑयल से। ये देखिए dosa हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार है, ना चिपक रहा है ना कुछ और, और अच्छी तरह से स्प्रेड भी हो गया है। बस इसको हल्का हल्का ऑयल लगा के इसको अच्छी तरह से पकने देना है। जब जी एक साइड से करारा हो जाए तो हम दूसरी साइड से भी इसको पलट सकते हैं, चाहे तो हम ऐसे भी रख सकते हैं। अब इसके ऊपर आलू की जो स्टफिंग बनाई थी वो हमने रख दी है और इसको मनचाहे आकार में आप कर सकते हैं। मैंने इसको रोल किया है। ये देखिए रोल करने के बाद डोसे को हम इस तरह से अच्छी तरह से पलट कर अपनी प्लेट में रख लेंगे।